आज ही डाउटनेट आप डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशिन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत विडियो सिलीशन पाओ डाउटनेट नाओ इसका मतलब यह है कि यह जो यह जो एंगल यह यह 90 है यह 60 है यह 30 डिगरी होगा तो हम लोग को भूल सकते हैं कि यह जो वर्टिकल एक्सिस है वर्टिकल से हम लोग 30 डिगरी इंकलाइन करके रहे हैं यह जो यह जो मर्कुरी कॉलम को ओके तो हम लोग को पूछ रहे हैं कि अगर 75 संटीमीटर of mercury है atmospheric pressure तो हम लोग ऐसे incline करके रखा है तो कितना तक यह जो ट्यूब में राइस होगा कितना तक यह ट्यूब में mercury राइस करेगा यह है हम लोग का question कितना तक length of the mercury column कितना तक होगा ओके यह सौल करने के लिए हम लोग देखते है कि अगर मैं आपको एक दोबारा एक बना के दिखाता हूँ यह हम लोग का mercury column ओके इधर atmospheric pressure इधर तक क्या होगा इधर तक राइस करेगा इधर किसका मतलब क्या है कि यह जो mercury column राइस हुआ इसका hydrostatic pressure इस प up क्या होगा atmospheric pressure होगा यह जो जिए जो वॉटर कोलम का जो pressure periphery it is equal to atmospheric pressure वह अब की अभी हम लोग इसको incline करके रेकरे यह incline करके रेकने वाला च gezeigts भी देख लीजए इनकलाइड गर्लोग रेकरे तब भी हम लोग को पतह है कि यह जो water column का vertical हाइट है ना वर्टिकल हाइट वो ह ह ए वो ह ह हो हो एच रो जी इस इक प्यर टू अभी भी प्योस होगा ओके देफोर हम लोगों को पता है कि यह वाटर कॉलं का जो राइस है वो किश पे डिपेंड़न थे वाटर कॉलं का जो राइस क्यों कर रहे है ये जो प्वाइन्ट औ पया उस्का वझे से हम लोगो क्या होगा एक प्रेशार डविल्पोगा हॉड्र फॉडो प्रेरstlay 52 रहीग उगा एटमोस्फेरिक प्रेश्र को हम लोग इसको incline करके रहे का तब भी इसका pressure of the mercury column कितना होना चाहिए it must be equal to atmospheric pressure it must be equal to 75 cm of mercury therefore हम लोग को बोल सकते हैं कि यह जो vertical height जो है vertical height जो है वो अभी भी क्या है 75 cm ही है क्योंकि यह जो राइस इन जो वाटर कोल मेर्कुरी कोलम कितना राइस करें यह कि इसके ऊपर नहीं है mass of the mercury column का ऊपर नहीं है लेकिन pressure का ऊपर है ओके यह जो प्रेशर है यह जो mercury column जो राइस हो रहे वह equal to क्या होना चाहिए atmospheric pressure का होना चाहिए therefore mercury column का प्रेशर कितना होगा एच रोजी सीकोल डूपी यह होना चाहिए देफिर एच्छा भी भी 75 cm और हम लोग को पूचा है कि यह जो L क्या होगा यह L क्या होगा हम लोग को पूचा है therefore इदर हम लोग यह हम लोग क्या लेना चाहिए लेख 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 ल Agreement लेख our लोग को स हम लेख फुछ केझ लेख लेख भी यह हम लोग को स कितना है है लोग को l मुचा है लेख ल लोग को Slatee को स глаз uncertainty it's equal to H divided by root 3 by 2 it is equal to 2H by root 3 2H by root 3 it is equal to हम लोगो धिया कि H 75 cm therefore 2 into 75 divided by root 3 अगर हम लोग करेगा ता हम लोगो value मिलेगा 86.6 cm 86.6 cm तग mercury column rise करेगा ये tube में therefore L का value is equal to 86.6 cm आज ही डाउनलोट करेगा डाउटने टाप या वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स आच चार्सो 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 पर